Hello everyone, welcome to DCM classes. जैसा कि आप जानते हैं, एग्जाम 2024 के लिए हम सब्जेक्ट वाइज हर में, B.Com में, BBA में, M.Com में सभी के subject wise important topics discuss करते हैं और लास्ट ईयर कौन से क्वेश्चन आए थे, इस बार कौन से आने के चांसेस हैं, उसी सीरीज में आज हमारी बारी है B.Com पार्ट सेकंड के Financial Management की। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बाकी सभी सब्जेक्ट के कुछ के अवेलेबल हो चुके, अपलोड हो चुके हैं, कुछ के और अपलोड होने वाले हैं, तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे तो बेल आइकन दबा दीजिएगा और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिएगा ताकि आपके और फ्रेंड्स तक भी ये वीडियो पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करें हम Financial Management की। देखो, financial management comparatively easy subject होता है और इजीली आप इसमें स्कोर कर सकते हो, क्योंकि मैक्सिमम जो चैप्टर हैं वो या तो क्या है फॉर्मूला बेस्ड है या फिर step by step, step wise एक स्टेटमेंट जो है वो बनाना होता है। तो इजीली हम प्रैक्टिस करके वो आपके फॉर्मूले जो बेस्ड हैं उनको भी याद कर सकते हैं। फॉर्मूले क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे अपने आप फॉर्मूले याद हो जाते हैं, और अगर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो आपका जो स्टेटमेंट है वो भी याद हो जाता है। तो कंपेरेटिवली ईजी है। सबसे पहले हम यहाँ क्या डिस्कस कर रहे हैं, सिलेबस। सिलेबस पता होना चाहिए भाई कौन सा चैप्टर किस सिलेबस में है, ताकि उसी के अकॉर्डिंग तो हम तैयारी करेंगे। तो फर्स्ट यूनिट में अगर आप देखो तो इसके अंदर Financial Management इंट्रोडक्शन है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट है और टेक्निक्स ऑफ फाइनेंशियल एनालिसिस। लेकिन ये सब क्या है, थ्योरी है। इसमें हल्का सा थोड़ा बहुत न्यूमेरिकल पोर्शन है, लेकिन नॉर्मली आता थ्योरी है। पहली यूनिट में दोनों क्वेश्चन क्या आते हैं, थ्योरी। तो वो आपको अच्छी तरह से थ्योरी का अगर अच्छा स्कोर करना है तो ये 20 मार्क्स का थ्योरी तो आपको तैयार करना ही पड़ेगा। बाकी सब में आप न्यूमेरिकल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल सेकेंड यूनिट की बात करें तो इसमें तीनों चैप्टर बड़े हैं भाई, रेशो, फंड फ्लो और कैश फ्लो। ठीक है, रेशो आपको अच्छी तरह से करना चाहिए। काफी बच्चे क्या करते हैं, रेशो को बोलते हैं कि सर इसमें तो बहुत सारे फॉर्मूले कौन याद करेगा, छोड़ो इसे। लेकिन रेशो इंपॉर्टेंट है, वो सेकंड ईयर में भी इंपॉर्टेंट है और फिर आपके फाइनल ईयर में भी इंपॉर्टेंट है, दोबारा आएगा तो सेकंड ईयर में भी आएगा, फाइनल ईयर में भी आएगा। उसके बाद चाहे आप M.Com करोगे या MBA करोगे, कुछ भी करोगे, फिर दोबारा आएगा। तो रेशो आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। तो ट्वेल्थ में भी पढ़ा हुआ है, सेकेंड ईयर में भी पढ़ रहे हो, फाइनल ईयर में भी पढ़ोगे, आगे भी पढ़ोगे, तो इसको आपको बहुत अच्छी तरह करना चाहिए। और बहुत सारे फॉर्मूले अगर हैं तो उसमें से मैक्सिमम फॉर्मूले तो नाम से याद हो जाते हैं, तो और इसको थोड़ा सा आपको करना है, ठीक है, आप इसको छोड़ना नहीं है किसी भी हालत में। और इसका लास्ट आपके जो देखेंगे तो लास्ट टू ईयर से क्वेश्चन भी आ रहा है इसका, अभी अपन देखेंगे कौन से क्वेश्चन आए हुए हैं। फिर फंड फ्लो और कैश फ्लो, अब इसमें भी क्या है, कैश फ्लो भी आपका ट्वेल्थ में पड़ा हुआ है, इसको थोड़ा सा रिवाइज करोगे तो कैश फ्लो आ जाएगा, और कैश फ्लो अगर आ गया फंड फ्लो अपने आप आ जाएगा, क्योंकि लगभग सिमिलर है।
स्टेटमेंट में आपके चेंजेस होते हैं, जैसे कैश फ्लो में तो अपन एक ही स्टेटमेंट बनाते हैं जिसमें ऑपरेटिंग एक्टिविटी, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग एक्टिविटी होती है। फंड फ्लो में तीन अलग-अलग स्टेटमेंट बनाने पड़ते हैं जिसमें statement of change in working capital, fund flow statement और एक F F O, fund from operation बनाते हैं। तो लिखने का पैटर्न चेंज हो जाता है, लगभग रूल्स क्या हैं, सेम ही है। तो एक आता है तो दूसरा भी आ जाता है। कंपेरेटिवली लेंदी होता है फंड फ्लो कैश फ्लो, लेकिन आपको करना चाहिए ताकि ये यूनिट जो है पूरी सॉलिड हो जाए। लेंदी के नाम पे अगर बात करें तो ये तीन ही चैप्टर हैं। उसके आगे देखोगे इस यूनिट के अंदर ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इसमें भी लास्ट ईयर चोट कर दी थी। ये एक ही न्यूमेरिकल है तो आता है इसका, लेकिन लास्ट ईयर इन दोनों में थ्योरी दे दी थी, ये क्वेश्चन दिया ही नहीं न्यूमेरिकल। तो इस बार तो 101% इसमें से आएगा ही आएगा। और ये डबल इंपॉर्टेंट है आपको Cost Accounting में भी मार्जिनल कॉस्टिंग नाम से। तो सबसे पहले तो आपको जो चैप्टर है वो इसमें करना ही यही है, कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट एनालिसिस। सबसे पहले यही चैप्टर आपको करना है, ठीक है। उसके बाद में अगर मैं बात करूं तो ये तो दोनों थ्योरी है भाई। फिर इसमें आपका बात करें तो मैनेजमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल, ये कंफर्म क्वेश्चन आएगा, तो आपको ये भी करना है, मैनेजमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल, क्योंकि इसमें दो चैप्टर है, ये, ये तो थ्योरी है पूरा, ये न्यूमेरिकल है, ठीक है। फिर उसके बाद में नीचे में तीन आपके, ये इसमें भी न्यूमेरिकल है लेकिन क्वेश्चन आता नहीं है, ये तीनों हैं, ठीक है। अब आपका लास्ट ईयर देखिए तो डिविडेंड पॉलिसी का भी आ चुका है क्वेश्चन और कैपिटल बजटिंग का भी, दोनों न्यूमेरिकल आए थे लास्ट ईयर भी, बताता हूं आपके। लेकिन फिर भी ये तीनों चैप्टर देखो, मैनेजमेंट इन्वेंट्री तो पढ़ना ही है, ये भी डबल इंपॉर्टेंट है। तो थर्ड नंबर पे तो आपको यही मैनेजमेंट ऑफ इन्वेंट्री पढ़ना है, मैनेजमेंट ऑफ इन्वेंट्री। अच्छा, ये डबल इंपॉर्टेंट किस लिए है? यही चैप्टर Cost Accounting में किस नाम से, मेटल कंट्रोल नाम से पहले यूनिट पे, तो उसमें भी ज्यादा चांसेस बनते हैं इस बार आने के, ठीक है। तो ये आपका डबल इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एक आपका कैपिटल बजटिंग और डिविडेंड पॉलिसी, वैसे बहुत छोटा ही चैप्टर है, टोटली तीन फॉर्मूले हैं, वॉल्टर, गॉर्डन और एक एमएम मॉडल, तीन फॉर्मूले बेस्ड है, तो इसको करना चाहिए। हालांकि लास्ट ईयर क्वेश्चन आ चुका, चांसेस कम है, लेकिन फिर भी कर लो। तो पहले तो इसमें आप कैपिटल बजटिंग करना और फिर जब आप डिविडेंड पॉलिसी करोगे तो ये पूरा यूनिट सिक्योर हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद फिर आप इन पे आइएगा, तो मैंने कहा एक तो आप क्या करना है, रेशो, और यहाँ पर फिर मैंने कहा आप एक, ऐसा नहीं है कि एक ही करो, आप दोनों आराम से कर सकते हो। जब आप देखोगे तो एक कर लोगे तो दूसरा उससे ज़्यादा इजी लगेगा, क्योंकि मेहनत एक ही में करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। तो आप क्या करना, कैश फ्लो और फंड फ्लो। अब आप चाहो तो फंड फ्लो पहले कर लो, कैश फ्लो बाद में कर लो, या कैश फ्लो पहले कर लो, फंड फ्लो बाद में कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। ये अब थ्योरी का अगर बात करें तो मैंने लिख रखा है, देखो इसमें थ्योरी का ज़्यादा चांसेस ये इसी में मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल में रहता है, इसमें कैश वाले में थ्योरी का रहता है, इसमें सोर्स ऑफ फाइनेंस और फाइनेंशियल प्लानिंग ये वाला रहता है, और फर्स्ट तो आपको यूनिट थ्योरी के लिए करनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो ये सीक्वेंस है। अब अच्छा आप देख लेते लास्ट ईयर क्या आ चुका है, फिर भी मैंने कहा आ भी चुका है तो भी है, क्योंकि इस यूनिट में तो यही है, आ भी चुका है तो भी यही करना है। ये है, ये लास्ट ईयर नहीं आया हालांकि, लेकिन ये तो आने का चांसेस, ये करना ही करना है। और बाकी में भी अपन देख लेते हैं, देखो ये 2023 का पेपर, तो क्या है इसके अंदर, पहली यूनिट में देखो दोनों थ्योरी के क्वेश्चन आए। एक तो define the financial management in your word, own word, तो Financial Management की डेफिनेशन वगैरह, मीनिंग वगैरह बतानी है आपको। और उसके बाद suppose you are CFO of a company and you want to explain the role and different decision taken by financial manager to newly join fresher on this profile, what do you explain. तो मतलब आपको सीएफओ के क्या बताने हैं, रोल बताने हैं, क्या बताने हैं, रोल, और डिफरेंट डिसीजन कौन कौन से वो डिसीजन लेता है वो आपको बताने हैं सीएफओ के। फिर उसके बाद में दूसरा देखें अपन, तो यह है how do you, how does the modern finance manager differ from the traditional financial manager, और does the modern financial managers role different a large diversified firm and the small to medium firm. तो एक तरह से आपको फाइनेंशियल मैनेजर है उसके रोल्स वगैरह बताने के मॉडर्न फाइनेंस में या ट्रेडिशनल फाइनेंस में उसके क्या रोल्स थे। तो जब रोल्स देखोगे तो ट्रेडिशनल में भी बताए हुए हैं, मॉडर्न में भी बताए हुए हैं, तो वो चीज़ तो पहली यूनिट तो थ्योरी आपको सॉलिड करनी ही करनी है। अच्छा, सेकेंड यूनिट में देखो बहुत ईजी, ये आपको क्या दे रखा है, बैलेंस शीट और कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन, और सिंपल आपको short term solvency, long term activity ratio, property. अब इसमें क्या है, शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियो ये कौन सा होता है, जो पहला लिक्विडिटी रेशियो अपन पढ़ते हैं ना, करंट रेशियो, लिक्विड रेशियो, तो वो सारे निकालने हैं। लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी रेशियो तो डेप्ट इक्विटी रेशियो जो वो निकालने थे। एक्टिविटी रेशियो तो एक्टिविटी रेशियो में क्या था, आपके, आपके एक तो इन्वेंट्री टर्नओवर था, रिसीवेबल टर्नओवर था, ठीक है, एक आपके पेबल टर्नओवर था, एसेट्स टर्नओवर, वो सारे एक्टिविटी रेशियो। प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो में कौन सा निकाले थे, एक तो आपके मतलब एक तरह से पूरा चैप्टर ही पूछ लिया इसमें। प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो में एक तो बेस्ड ऑन सेल्स था और एक बेस्ड ऑन कैपिटल था, जिसमें gross profit ratio, net profit ratio, operating ratio. फिर अपन ने जब उसमें निकाला था बेस्ड ऑन कैपिटल, तो return on investment, return on share holder fund, return on एक आपके इक्विटी शेयर होल्डर फंड और रिटर्न ऑन टोटल एसेट्स। तो लगभग सारे ही पूछ लिए इन्होंने। फाइव टाइप्स ऑफ रेशियो बता रखे हैं आपको, जिसमें चार तो इसने पूछ लिए। अब उनसे रिलेटेड जो जो इंफॉर्मेशन गिवन है वो रेशियोज हमको यहाँ पर क्या करने हैं, कैलकुलेट करने हैं। तो ये थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन <coughs> लास्ट ईयर आ गया था रेशियो का, तो जितने आपको अब रेशियो आते थे उसमें आपको निकालने हैं। ये एडिशनल इंफॉर्मेशन गिवन थी। फिर आगे देखो, what do difference between, uh, what are the difference between fund flow, cash flow, और explain the various method of financial statement analysis, ठीक है। फिर इसके बाद में थर्ड में मैंने कहा था, देखो ये दोनों थ्योरी दे दी थी लास्ट ईयर, तब कि इसमें cost volume profit analysis break even point वाला है ना, वो क्वेश्चन आता ही आता है। अब लास्ट ईयर नहीं आया तो अब तो आएगा ही आएगा, ठीक है। वो एक ही न्यूमेरिकल बनता है। बाकी आपका ये देखो एडवांटेज डिसएडवांटेज इक्विटी शेयर और difference between equity and preference share, मतलब सोर्स ऑफ फाइनेंस का क्वेश्चन दे दिया, सोर्स ऑफ फाइनेंस का। एक ये financial advisory enable to household to manage its personal finance efficiency in line, तो ये एक तरह से आपको क्या दे दिया कि <clears throat> फाइनेंशियल एडवाइजरी और प्लानिंग सर्विस उस, उसका दे दिया, मतलब जैसे अपन फोरकास्टिंग मतलब फाइनेंशियल प्लानिंग एंड फोरकास्टिंग करते हैं उसका दे दिया। लेकिन जब भी, भी ऐसे स्टेटमेंट आपको दे दिया जाए तो मैंने कहा था स्टेटमेंट को पहले थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दो और उसके बाद वही जो प्लानिंग पूछा है तो प्लानिंग के बारे में बता दो आप सारी चीज़ें, और उसके बाद जब चैप्टर ख़त्म करो, वो क्वेश्चन ख़त्म करो तो कंक्लूजन भी इसी लाइन से ख़त्म कर देना, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका आ, कौन सा है फोर, तो इसमें आपको critical explain the factor affecting the requirement of working capital, explain the working capital requirement policy, working capital का थ्योरी और वर्किंग कैपिटल का ही न्यूमेरिकल, दोनों वर्किंग कैपिटल के दे दिए, ठीक है। वर्किंग कैपिटल का न्यूमेरिकल दे दिया और उसी का क्या दे दिया, थ्योरी भी दे दिया। फिर फोर्थ फिफ्थ की बात करें, अब उसमें क्या दो ही चैप्टर है, एक तो वर्किंग कैपिटल और एक management of cash and securities, तो वर्किंग कैपिटल का आएगा ही आएगा क्वेश्चन। फिफ्थ में बात करें तो देखो मैंने कहा दोनों न्यूमेरिकल दे दिए, एक तो डिविडेंड पॉलिसी का दे दिया और साथ में ये आपको कैपिटल बजटिंग का दे दिया, दोनों ही न्यूमेरिकल दे दिए। तो इसमें से आप डिविडेंड पॉलिसी भी बहुत ईजी था, ये भी कर सकते थे, कैपिटल बजटिंग भी बहुत ईजी है, ये भी कर सकते हो। तो ये तो आपका पेपर था 2023 का। चलो उससे पिछले साल का पेपर भी अपन देख लेते हैं 2022 का।
पहला यूनिट तो मैंने कहा था थ्योरी रहता है, तो देखो ये वही important Financial Management describe the function of modern. अब ये 2022 में आया था, तो इसके वापस 2023 में नहीं आया, तो 24 में आज के इस क्वेश्चन के आने के चांसेस है। नॉर्मली Financial Management के क्या है, उसके इंपॉर्टेंस क्या है और उसके फंक्शंस क्या है, ठीक है। तो एक, एक थ्योरी का क्वेश्चन अच्छी तरह कर लीजिएगा ये। एक फिर आपको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एनालिसिस के शॉर्ट नोट और essential of good financial statement ये दे दिया। फिर बात करें अपन किसकी, सेकंड यूनिट की, तो देखो इसमें वही फंड फ्लो और कैश फ्लो का डिफरेंस 2023 में भी यही आया था, difference between fund flow cash flow, और explain the various types of cash flow in the cash statement prepare as accounting standard. अब आपने कैश फ्लो पढ़ रखा है तो डिफरेंस तो बता ही दोगे। उसके बाद जो कैश फ्लो स्टेटमेंट में अपन टाइप्स ऑफ कैश फ्लो कौन सा होता है, एक तो operating cash flow from operating activity, investing activity, financing activity, तो वही चीज आपको बतानी है और फिर आपको स्टेटमेंट भी बना देना उसका, तो 20 मार्क्स का वैसे तैयार हो जाता है, ठीक है। और साथ में आपको इसके अंदर क्वेश्चन जो दे रखा है वही 2 साल का इंफॉर्मेशन रेशियो का क्वेश्चन दे दिया। देखो लिक्विडिटी पोजीशन, प्रॉफिटेबिलिटी, एक्टिविटी और एफिशिएंसी लॉन्ग टर्म, बिल्कुल सेम क्वेश्चन जैसे लास्ट, अ, टू, 2023 में आया था तो यहाँ पर भी आ गया। अब मैंने कहा लिक्विडिटी पोजीशन में तो लिक्विडिटी रेशियो निकालते हैं जिसमें current ratio, liquid ratio, acid test ratio होता है। प्रॉफिटेबिलिटी में मैंने आपको वही बताया था, बेस्ड ऑन सेल्स होता है, बेस्ड ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी होता है। एक्टिविटी और एफिशिएंसी में इन्वेंट्री टर्नओवर, रिसीवेबल टर्नओवर वो सारे थे। और लॉन्ग टर्म में डेप्ट इक्विटी रेशियो, डेप्ट सॉल्वेंसी रेशियो, प्रोप्राइटरी रेशियो वो सारे थे। तो जितने भी इसमें इंफॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग निकाल सकते हो, ठीक है। फिर उसके बाद में थर्ड, थर्ड में ये एक तो थ्योरी का आ गया, source of short term finance, डेप्ट इक्विटी, ठीक है। उसके बाद ये आपका कौन सा कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट एंड इसका मैंने कहा हर बार हर साल क्वेश्चन आता है और लास्ट ईयर थोड़ा चोट कर दिया था, दोनों ही थ्योरी दे दिए थे, बाकी कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट एंड का क्वेश्चन आता ही आता है। फिर उसके बाद में फोर्थ की बात करें तो एक तो ये आपका कैश मैनेजमेंट का क्वेश्चन आ गया, management of cash and security था ना उसका थ्योरी का, और वर्किंग कैपिटल तो मैंने कहा एक है वो क्वेश्चन आएगा ही आएगा आपका, तो वर्किंग कैपिटल का न्यूमेरिकल आ गया, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें अपन तो फिफ्थ यूनिट में ये देखो इन्वेंट्री मैनेजमेंट का थ्योरी आ गया और ये कैपिटल बजटिंग का क्या आ गया न्यूमेरिकल। तो इस हिसाब से मैंने आपको बताया कि आप सारे जो चैप्टर अभी अपन दोबारा एक बार मैं एक्सप्लेन कर दूंगा किस तरह से क्या पढ़ना है। अगर कुछ थ्योरीज भी आप करना चाहो तो मैंने कहा फर्स्ट यूनिट में आप एक तो ये Financial Management discuss nature, scope, importance of Financial Management, एक फाइनेंशियल फंक्शन और explain the function and responsibility of financial manager. अब इसके अंदर वही मॉडर्न और ट्रेडिशनल सब आ जाएगा। अब अलग तरह से भी क्वेश्चन आएगा तो लिखने तो वही फंक्शन ही है ना, तो अगर आप ढंग से पढ़ लेते हो तो किस तरह भी घुमा के भी क्वेश्चन दे दे तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर what do you understand by financial analysis, give the name of the various techniques of financial analysis और explain and one technique in detail. तो ये फाइनेंशियल एनालिसिस की टेक्निक का भी क्वेश्चन बहुत बार आता है। फिर उस, उसके बाद ये फंड फ्लो, फंड फ्लो और उसमें फंड फ्लो में किस तरह होता है, बाकी एक मैंने कहा हर बार क्वेश्चन आ रहा है फंड फ्लो और कैश फ्लो का डिफरेंस, ये तो अच्छी तरह कर लेना। अब फिर वो फंड फ्लो को डिटेल में पूछ ले तो फंड फ्लो का न्यूमेरिकल पड़ा होगा तो उसका थ्योरी आप आराम से लिख सकते हो। कैश फ्लो का पूछ ले तो कैश फ्लो में स्टेटमेंट पढ़ चुके हैं तो उसको भी अपने एक्सप्लेन कर सकते हैं। लेकिन एक इंपॉर्टेंट फंड फ्लो और कैश फ्लो का डिफरेंस जरूर पढ़ लीजिएगा। उसके बाद में थर्ड में फाइनेंशियल फोरकास्टिंग और उसकी टेक्निक्स वगैरह बतानी है, और फाइनेंशियल प्लान और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड प्लान। बाकी मैंने कहा था इसमें आपके क्या आता है, कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट एनालिसिस का न्यूमेरिकल का क्वेश्चन आता है। फोर्थ में कैश से रिलेटेड मैंने क्वेश्चन दे दिए, क्यों कैश मैनेजमेंट में, क्योंकि इसमें एक वर्किंग कैपिटल है तो उसका तो न्यूमेरिकल आएगा ही आएगा, तो वर्किंग कैपिटल को अच्छी तरह कर सकते हो। ठीक है, थ्योरी करना जरूरी नहीं है, न्यूमेरिकल कर सकते हो आप अच्छी तरह से, बस फर्स्ट यूनिट का तो थ्योरी करना ही पड़ेगा। फिफ्थ में बात करें तो मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल जो है उसका आपको मीनिंग बताना है, और फिर how will you control the investment in receive, uh, receivables explain, और एक डिविडेंड पॉलिसी और critically examine the essential of sound dividend policy. ये कुछ थ्योरी के क्वेश्चन है, लेकिन थ्योरी का क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, आपको इसमें न्यूमेरिकल पे फोकस करना है, तब आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। और न्यूमेरिकल कंपैरेटिवली ईजी है इसमें, एक बार करेंगे। अब आपको मैंने बता दिया किस तरह से करना है, बाकी आप अभी भी चाहें तो आप DCM classes का ऐप डाउनलोड करके हमने कोर्स बना रखा है कंबाइंड इनकम टैक्स, कॉस्ट और फाइनेंशियल का। कोई इंडिविजुअल सब्जेक्ट अगर बच्चा करना चाहता है तो उसका इंडिविजुअल कोर्स भी अवेलेबल है, तो एक बार DCM classes का ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा play store से, ठीक है। और जो आईफोन यूजर्स है वो माई इंस्टीट्यूट नाम से, माई इंस्टीट्यूट नाम से डाउनलोड कर सकते हो आईफोन यूजर्स, और उसमें एक ओ आर जी कोड डालना पड़ेगा, O R G code Y K H I E, ये डालेंगे तो DCM classes का ऐप ओपन हो जाएगा। उसकी स्टोर सेक्शन में सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, वो आप देख सकते हैं। और बाकी डिटेल के लिए आप कॉल या Whatsapp हमें कर सकते हैं, ये नंबर है, ठीक है। सारी क्लासेस अवेलेबल हैं, B.Com, BBA, M.Com की ऑनलाइन, ऑफलाइन सभी चीज़ें। तो जो बच्चा अगर करना चाहता है, अगर दूर रहता है, ऑफलाइन करना चाहता है तो पास में ऑफलाइन आ सकता है, जो दूर रहता है online daily live classes available होती हैं।
ऑनलाइन में डेली क्या होंगी, लाइव क्लासेस अवेलेबल होगी। जो ऑफलाइन पढ़ाते हैं एज इट इज़ आप ऑनलाइन पढ़ सकते हैं, और रिकॉर्डेड तो सारी चीज़ें मिलेंगी ही। और बाकी आप जानकारी चाहते हैं तो फ़ोन कर लीजिएगा, व्हाट्सएप कर लीजिएगा, तो डिटेल मिल जाएगा। Thank you.